बात से भारतीय रेल ने नई लाइन विछाने से लेकर डेज परिवर्तन और दोई करण कारेयों को दोगुली तेजी से पूरा किया है। इस बीच चाधाम रेल लिंक जैसी कई महत्वाकांशी परियोजनाओं की भी शुरुवात की गई है। लेकिन इन सभी कारेयों के लिए साइट सर्वेक्षन और मान चित्रन एक जटन और लंबा समय लेने वाली प्रक्रिया है। इस समस्या को दूर करने के लिए रेलवे बोड ने सर्वेक्षन कारे में आधूनिक तक्नीक के इस्तिमाल का अध्यायन और मुलियांकन करने के लिए एक कमैटी का गठन किया। जिसने भारत और विदेशों में इन कारियों के लिए इस्तेमाल की जा रही विभिन टक्नीकों का तुलनात्मक अध्यायन कर, साल 2020 में अपनी रिपोर्ट पेश कर दी, जिन में परियोजना आधार पर बेहतर टक्नीकी विकल चुनने के सुझाब दिये गए हैं। साइट, सर्वेक्षणों और मान चितरण के लिए पारंपरिक सर्वेक्षण तक्नीक और सैटलाइट इमेजरी के अलावा, ड्रोन फोटोग्रोमेट्री, कंप्यूटराइजड 3D इमेजरी, डी जी पीएस और लाइडार जैसी अध्याधूनिक तक्नीके इस्तिमाल की जा सकत इनमें डिजिटल भूस्थानिक डेटा पहले चरण में सर्वेक्षण कार्य को काफी आसान कर सकता है। भारती रेल अपनी आगामी परियोजनाओं के लिए अब इन नवीन और ज्यादा सठीक सर्वेक्षण तक्नीकों के इस्तिमाल पर जोर दे रही है, जिससे परियोजन को पूरा करने में और ज्यादा तेजी आएगी। इससे ना सिर्फ लंबित रेल परियोजनाओं को जल्दी पूरा किया जा सकेगा, बलकि लागत में भी काफी कमी आएगी। नवीन तक्नीक द्वारा भारत सरकार की संपोर भारत को रेल नेटवर्क पर लाने की योजना सा अब अत्याधूनिक सर्वेक्षन तक्नीक की मदद से ज्यादा तेजी से तौर रेकी भारती रेल।